प्याज की समस्या अगर जापान में होती तो लोग उसको कैसे हंडिल करते हैं क्योंकि जापान एक बुद्धिष्ट देश है और बुद्धिष्ट देश में कोई समस्या को बहुत ही बुद्धी के साथ में हंडिल करते हैं उसको समालते हैं उसको देखते हैं भारत चुकि पहले एक कंट्री असा था जहां सारे के सारे लोग बुद्धी का इस्तमाल करते थे अभी बुद्धी के इस्तमाल करने का स्थर बहुत निम्ध हो जया है प्याज भारत में अगर कम हो जाती है तो उसका हाय हुला बहुत जादा होता है जापान के अंदर अगर प्याज खतम हो जाता तो लोग जापान के अंदर प्याज खतम हो जाता तो लोग जापान के अंदर प्याज खतना इस्तमाल करना ही बंद कर देते है जापान में ऐसी कई घटनाएं हुई है जबकि वहाँ एमर्जेंसी आई है तो उन्होंने उस चीज का इस्तमाली बंद कर दिया और इस्तमाल बंद करने से उस चीज का क्रैसिस उस चीज की कमी अपने आपी पूरी हो जाती है अगर भारत में प्याज कम है तो आप उसका हफ्ते दो हफ्ते की निये एक महने की लिए इस्तमाल बंद कर दिये उस पे रोना दोना बंद की जिए wisely बुद्धिश्ट लोग की तरह बुद्धिमान लोग की तरह सोचिए किसी खाते पधात के एक खाते पधात के कम हो जाने से जीत पो या मनुस्य में कोई फरग नी पढ़ता वो कहीं मारे नहीं जाते हैं प्याज अगर आप एक महिने नहीं खाएंगे कोई आपक आने वाली नहीं है जापानी की तरह सोचिए अपने देश को जापानी तरह आगे बनाईए बुद्धिश्ट लोग की तरह सोचिए और बुद्धिश्ट देश जैसे आगे बढ़ते हैं उस तरह से बनाईए धन्यवाद